Hello students, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains provide करता है आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक की। CBSE बोर्ड के कोर्सेज तो आपको अवेलेबल हैं ही, बट अदर स्टेट बोर्ड के कोर्सेज इन हिंदी मीडियम वो भी अवेलेबल हैं, जैसे कि UP board, Bihar board, MP board, Delhi board और राजस्थान बोर्ड के। वो भी कैसे? प्रॉपर सिस्टमेटिक वे में, तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। साथ में आपको मिलेंगे डेली प्रैक्टिस सेट्स के क्वेश्चंस, ई बुक्स और E-Notes के लिंक भी डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, तो कहीं भी भटकने की कोई भी जरूरत नहीं है। सो, नया सेशन स्टार्ट हो चुका है। नया सेशन स्टार्ट तो हो चुका है, बट हमें ये भी तो देखना है कि हमें आगे पढ़ना क्या है। Social science में आपको पता ही है, सिक्स सेवन्थ में आप पढ़ के ही आए कि थ्री सब्जेक्ट्स उसके अंदर रहते हैं, जैसे ज्योग्राफी, पॉलिटिकल और साथ में आपका फेवरेट हिस्ट्री। सो, एक book overview लेते हैं। मैं इसलिए लेकर आई हूँ ताकि आपको ब्रीफ आइडिया हो जाए कि आने वाले दिनों में जो आपके चैप्टर्स होने वाले हैं वो क्या होने वाले हैं। तो हम थोड़ा थोड़ा उन्हें समझेंगे, बाकी आगे चल के चैप्टर में तो मैं आपको समझाने ही वाली हूँ। सो डोंट वरी, और देखते हैं, चलते देखते हैं आगे। ओके, सो ये आपका सबसे पहले स्टार्ट है इकोनॉमिक्स, सॉरी आपका ज्योग्राफी से, रिसोर्सेज एंड डेवलपमेंट। अब देखते हैं इसके अंदर है क्या क्या। चैप्टर वन में आपको मिलेगा रिसोर्सेज। रिसोर्सेज मीन्स साधन और संसाधन, मतलब जिन चीज़ों का आप उपयोग करते हैं जो आपकी यूटिलिटी या यूजेबिलिटी के लिए होती है, जो आपकी नीड्स को सेटिस्फाई करती है। रिसोर्सेज के टाइप्स पढ़ेंगे तो इस चैप्टर में आपको ये सब मिलेगा। दूसरा आपका रहेगा land, soil, water, natural vegetation and wild life. ये पढ़ के थोड़ा तो आइडिया आपको लग ही रहा है कि लैंड से रिलेटेड चीज़ें होने वाली है, ठीक है, सॉइल से रिलेटेड चीज़ें होने वाली है, कैसे लैंड डिग्रेडेशन हमने हम जैसे समझते हैं ना कि उनको कैसे उसको प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। आजकल देख रहे हैं कितना ज़्यादा इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है, अर्बनाइजेशन हो रहा है चीज़ों का, तो लैंड डिग्रेडेशन या उसके बारे में पढ़ेंगे। सॉइल, किन किन टाइप्स की सॉइल होती है, कैसे कैसे कहाँ का कौन सी क्रॉप्स किस सॉइल के लिए बेस्ट होती है, मतलब कौन सी सॉइल में बेसिकली आपने सुना है ना कि काली मिट्टी में ये ज़्यादा उगता है, लाल मिट्टी में ये ज़्यादा उगता है, इस स्टेट में ये मिट्टी पाई जाती है, तो हम ये पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में, ठीक है। फिर होने वाला है वाटर के बारे में। भाई पानी तो हम पीते ही हैं, यूज़ करते हैं, सबसे ज़्यादा नीड होती है, तो उसके बारे में भी पढ़ेंगे, जानेंगे कैसा क्या रहता है। Natural vegetation and wild life, इससे तो आप अंडरस्टैंड कर ही रहे होंगे वाइल्ड लाइफ यानी थोड़ा बहुत हम अपनी वाइल्ड चीज़ों से रिलेटेड, जैसे वाइल्ड एनिमल से रिलेटेड हम पढ़ने वाले कि कैसे एनिमल्स या रिलेट करते हैं ये सब चीज़ें नेचुरल वेजिटेशन से। नेचुरल वेजिटेशन में क्या क्या आएगा? नेचुरल वेजिटेशन में आपका आएगा जैसे फॉरेस्ट वगैरह हो गया, प्लांट्स वगैरह, इन सब चीज़ों से रिलेटेड, ठीक है। चैप्टर थर्ड है आपका एग्रीकल्चर। भाई ये तो ऑब्वियसली सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये क्या देता है आपको? अनाज, जिसे आप खाते हैं, कंज्यूम करते हैं और आपका पेट भरता है और मस्त खा पी के आप सो जाते हैं। पढ़ाई तो करते ही हैं बट खा पी के सोने का ज़्यादा रहता है, उसके बाद पढ़ते हैं, ठीक है। तो एग्रीकल्चर भाई ज़रूरी है, हम जानेंगे कि कैसा क्या रहेगा, कैसे कैसे किसान अपना काम करते हैं, क्या क्या उनकी प्रोसेस रहती है एग्रीकल्चर की, तो वो सब हम इसमें जानेंगे, ठीक है। फिर हम पढ़ेंगे भाई इंडस्ट्रीज़ के बारे में। थोड़ा सा रूरल टाइप की चीज़ें हो ही गई हैं कि हमने पढ़ा एग्रीकल्चर के बारे में, अब थोड़ा मॉडर्न मतलब इंडस्ट्रीज़ के बारे में, इंडस्ट्रियलाइज जो है, इंडस्ट्रियलाइजेशन कैसे होता है, इंडस्ट्रीज़ कैसे सेटअप होती है, कहाँ कहाँ सेटअप होती, क्या क्या फ़ायदे हैं, क्या क्या नुकसान है। देखिए कोई भी चीज़ है अच्छी बात है, बट हर चीज़ का कोई ना कोई छो-, छोटा मोटा कह सकते हैं जो एक बोलते हैं ना ड्रॉबैक होता ही है, ठीक है। तो इंडस्ट्रीज पढ़ेंगे। देन हम चैप्टर फाइव में पढ़ेंगे ह्यूमन रिसोर्स। भाई हमारी बात आ गई, रिसोर्स तो आपने फर्स्ट चैप्टर में मैं पढ़ा ही दूंगी, जो होता है साधन संसाधन, but human resource ma'am, yes Komal ma'am बता रही ना, so don't worry. Human resource means जैसे मैं हूँ, मैं कोई रिसोर्स की तरह काम कर रही हूँ। लाइक अगर मेरे पास कोई टैलेंट है, स्किल है, उसे कोई यूज़ कर रहा है या मैं उसे यूज़ करके आप तक कनेक्ट कर रही हूँ, आपको कुछ समझा पा रही हूँ, बहुत ईजी आपके लिए कॉन्टेंट ला रही हूँ और ईजिली आपको पढ़ा पा रही हूँ ताकि आप अच्छे अच्छे मार्क्स अपने एग्जाम में लाए, तो मैं क्या हो रही हूँ, एक तरीके की रिसोर्स की तरह काम कर रही हूँ या नहीं। सो, हम पढ़ेंगे इसमें, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे। ये हो गया आपका ज्योग्राफी का पोर्शन। अब देखते हैं हम आपका social and political life third. ऐसा क्यों थर्ड? क्योंकि फर्स्ट हमने सिक्स में पढ़ लिया था, सेकंड हमने सेवन्थ में पढ़ लिया था और थर्ड हम पढ़ेंगे एट्थ में। ओके, सो देखते हैं। सबसे पहले पढ़ेंगे भाई unit one, the Indian constitution and secularism, मतलब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारत का संविधान और सेक्युलरिज्म के बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। भाई भारत का संविधान हमें पता होना चाहिए, क्या क्या चीज़ें रहती है उसमें, हमें मतलब पॉलिटिक्स से रिलेटेड बेसिक आप सिक्स में थोड़ा जानकारी आपको मिल गई होगी, डेमोक्रेसी वगैरह से रिलेटेड, फिर आपको सेवन्थ में इक्वालिटी क्या चीज़ें होती हैं, मतलब आपने ऑलमोस्ट आप पढ़ के आ चुके हैं। तो अब हम संविधान के बारे में पढ़ेंगे और साथ में पढ़ेंगे हम सेक्युलरिज्म के बारे में, जो कि बहुत ही कह सकते हैं अच्छा टॉपिक है कि हमें पता चले कि हमारा भारत कितनी मतलब डाइवर्स है, अलग अलग धर्म के लोग हैं, अलग अलग कास्ट के लोग हैं, तो कैसे सेक्युलरिज्म है कंट्री में या नहीं है, क्या क्या दिक्कतें आती हैं और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कैसे उससे रिलेट करता है, क्या क्या होती है प्रोसेस, वो हम पढ़ेंगे इस यूनिट में। चैप्टर फर्स्ट रहेगा हमारा द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। भाई यूनिट का नाम ही इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, तो हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पढ़ेंगे, हमें पता होना चाहिए। पहले तो हमने थोड़ा सा ब्रीफ पढ़ा कि भाई इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ये करती है, ये लॉज वगैरह या ये रूल्स वगैरह जो उनमें रहते हैं, जो हमें फॉलो करने रहते हैं, या हम वो उनको सबको एक मानती है, उनकी नज़र में सबको एक है। तो हमने थोड़ा सा बेसिक बेसिक कह सकते हैं सेवन्थ में पढ़ा हुआ है, ठीक है। बट अब हम इसको प्रॉपर समझेंगे, ठीक है। सेकेंड चैप्टर रहेगा अंडरस्टैंडिंग सेक्युलरिज्म। भाई सेक्युलरिज्म आजकल के टाइम पे मतलब हम देखते हैं अब तो काफ़ी ज़्यादा मॉडर्नाइजेशन हो गया, लोग ब्रॉड माइंडेड हो चुके हैं। तो उस टाइम पे कैसा था पहले चीज़ें, अब कैसी हैं, ठीक है। अब देखते हैं ना इस कास्ट का है, अपन नॉर्मली ये कह देते हैं अरे ये दूसरी कास्ट का है, तो हम उसको मतलब उस तरीके से देखने लगे थे कि अरे ये लोग तो ऐसा खाते हैं, ऐसा पहनते हैं, तो ये हमारे टाइप के नहीं है, ये इस धर्म के हैं तो इनके यहाँ ऐसा होता है तो ये हमारे टाइप के नहीं है, हम इनसे कैसे दोस्ती करें, हम इनके साथ कैसे बैठे, प्रॉपर बात ही नहीं हो पाती, कनेक्टिविटी नहीं हो पाती, इंटरेक्शन नहीं हो पाता। तो ये सेक्युलरिज्म का एक कह सकते हैं सेक्युलर कंट्री का एक पार्ट है। तो अंडरस्टैंडिंग सेक्युलरिज्म हम इसे समझेंगे, ठीक है।
Parliament and the making of laws, ये हमारा यूनिट टू है। इसके अंदर रहेगा chapter parliament and the making of laws. भाई यही है हेडिंग, यही है यूनिट टू की, और चैप्टर यही है कि पार्लियामेंट को समझेंगे, ठीक है। उसके बाद द मेकिंग ऑफ लॉज, ठीक है, पार्लियामेंट है बट लॉज कैसे बनते हैं, क्या क्या बनते हैं, हमें हमारे लिए क्या होते हैं, एक आम जनता के लिए क्या होता है, क्या क्या फैसिलिटीज़ हैं, क्या क्या लॉज प्रोवाइड करे गए हैं पार्लियामेंट, तो हम पार्लियामेंट के द्वारा तो हम इसे समझेंगे इस चैप्टर में। द जुडिशरी, फिर हम जुडिशरी के बारे में समझेंगे, कैसे क्या लेवल्स होते हैं, क्या क्या चीज़ें होती हैं, क्या काम करती हैं, तो हम वो इस यूनिट और चैप्टर में समझेंगे। उसके बाद सोशल जस्टिस एंड मार्जिनलाइजेशन, भाई इसके अंदर आएगा हमारा अंडरस्टैंडिंग मार्जिनलाइजेशन, ठीक है। भाई सोशल जस्टिस इन, जस्टिस इंसाफ की बात आ जाती है, मार्जिनलाइजेशन आ जाता है, हम किस किस को किस किन मतलब किन को कम आंकते हैं या किन के लिए क्या चीज़ें रहती हैं, उनको हम इतना बोलते हैं ना कि सम, उनको मतलब जस्टिस बेसिकली हम उन्हें इंसाफ नहीं मिल पा रहा है। काफ़ी लोग ऐसे, ठीक है कानून है, लॉज बने हैं, लॉज बने हैं, ठीक है, बट इसका मतलब ये नहीं कि अगर गवर्नमेंट ने कोई लॉ मतलब ऑर्डर पास कर दिया तो सारी जनता उसको फॉलो करिए। आपने देखा है ना कि पता है फांसी की सज़ा होगी, पता है उम्र कैद होगी, बट स्टिल चीज़ें होती हैं, मर्डर्स होते हैं, रेप्स वगैरह होते हैं, काफ़ी चीज़ें होती हैं, आपने खुद देखा है, आप समझदार बच्चे हैं, आप ये चीज़ें समझते हैं, तो ज़रूरी नहीं कि हंड्रेड परसेंट उसको कोई फॉलो कर रहा है। तो सोशल जस्टिस हम उन्हें समझेंगे, मार्जिनलाइजेशन समझेंगे, ठीक है। तो एक कन्फ्रंटिंग मार्जिनलाइजेशन, फिर हम इन्हें कन्फ्रंट करेंगे। कन्फ्रंट का मतलब समझ समझते हैं आप, जैसे कोई मैं किसी चीज़ को मैं कह रही हूँ तो आप मुझे कन्फ्रंट कर रहे हैं, मुझे मतलब वो कर रहे हैं कि नहीं नहीं आ, मैं आपको समझाता हूँ या ऐसा नहीं हो सकता, मतलब बेसिकली हम मार्जिनलाइजेशन को पहले हमने समझा, बट अब हम उन्हें उसे कन्फ्रंट करेंगे, तो इसके बारे में पढ़ेंगे। डोंट वरी, जो डिटेल है वो हम चैप्टर्स में पढ़ेंगे, तो चिंता करने की कोई बात नहीं है, ये मैं आपको एक ब्रीफ दे रही हूँ, ठीक है। नाउ यूनिट फाइव में हम पढ़ेंगे economic presence of the government, ठीक है। गवर्नमेंट हेल्थ के लिए करती है, स्टेट गवर्नमेंट हमने सुना है, सेंट्रल गवर्नमेंट सुना है, बट नाउ यहाँ बात आ जाती है इकोनॉमिक प्रेजेंस। इकोनॉमिक से आप समझ ही जाते हैं इतना कि जो चीज़ मॉनेटरी टर्म्स में हो, ठीक है, कंट्री से रिलेटेड हो, आपके स्टेट से रिलेटेड हो, जो इकोनॉमिक टर्म्स में हो, तो गवर्नमेंट जो है, एक जो कि गवर्नमेंट की क्या प्रेजेंस है, मतलब इकोनॉमिक टर्म्स में गवर्नमेंट क्या कर रही है, पैसों से रिलेटेड हो गया, तो हम इन चीज़ों में पढ़ेंगे, मतलब मॉनेटरी चीज़ों से। ऐसा नहीं है कि हेल्थ इश्यूज हैं और लॉज वगैरह हैं, बट कंट्री में कुछ पैसा होना चाहिए, बोलते हैं ना हम जीडीपी इतनी है, तो ये जो चीज़ें होती हैं कि कितना जो खपत हो रही है, जो पैसा अर्न हो रहा है कंट्री में आ रहा है, तो कैसे कैसे जो कि बैकवर्ड एरियाज उनके लिए स्कीम्स बन रही हैं, कैसे कैसे चीज़ें हो रही है, वो कहाँ यूज़ हो रहा है, तो वो सब हम बेसिकली ये इकोनॉमिक प्रेजेंस मतलब मॉनेटरी टर्म्स में, तो गवर्नमेंट उसके लिए क्या रोल प्ले करती है, गवर्नमेंट कैसे उसे मैनेज करती है या क्या गवर्नमेंट का रोल रहता है, वो हम देखेंगे, ठीक है। पब्लिक फैसिलिटीज़, इसके अंदर आ जाएगा पब्लिक फैसिलिटीज़, जैसे पब्लिक को क्या फैसिलिटी प्रोवाइड करती है, इकोनॉमिक मैंने बताया ना। अब देखते हैं ना जैसे रोड्स वगैरह कंस्ट्रक्ट करना या अच्छे से हॉस्पिटल्स वगैरह या स्कूल्स वगैरह बन जाना, आप देखते हैं जैसे सुलभ शौचालय वगैरह होते हैं, तो ये सब जो है गवर्नमेंट क्या क्या फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करती हैं और भी चीज़ें रहती हैं वो हम चैप्टर में पढ़ेंगे। ये तो मैंने आपको ब्रीफ दिया है, तो हम चैप्टर में देखेंगे कि पब्लिक फैसिलिटीज़ कैसी क्या रहती हैं और पब्लिक वो फैसिलिटीज़ का फ़ायदा उठा पा रही है नहीं, प्रॉपर है या नहीं, सब सेटिस्फाई है या नहीं। देखिए हंड्रेड परसेंट तो होना बहुत ही मुश्किल है, बट जितना भी है वो हम देखेंगे और कहाँ कहाँ लैक कर रही हैं चीज़ें वो भी हम देखेंगे। देन चैप्टर एट में हम पढ़ेंगे लॉ एंड सोशल जस्टिस। भाई लॉज के बारे में, कानून वगैरह के बारे में क्या क्या लॉज बनाए गए, सोशल जस्टिस, ठीक है लॉज बन गए हैं, इसका मतलब ये तो नहीं ना कि सबके साथ मतलब जस्टिस हो रहा है। काफ़ी आप देखते हैं कि कितने तो केसेस मतलब सालों से पेंडिंग रहते हैं, बोलते हैं ना तारीख पे तारीख आती जाती है बट उन्हें इंसाफ नहीं मिलता। लॉज तो बने हुए हैं, ऐसा नहीं कि लॉज नहीं बने, हर टाइप की चीज़ों के लिए हर टाइप के लॉज बने हुए, एक्ट्स बने हुए हैं, बट स्टिल चीज़ें लैक करती हैं, तो वो हम पढ़ेंगे कि कैसा क्या होने वाला है। ओके, सो ये था आपका पॉलिटिक्स का पोर्शन। नाउ हम आते हैं आपका बहुत ही प्यारा थर्ड पार्ट हिस्ट्री के। अब देखते हैं हिस्ट्री में क्या है class 8th में। देन इंट्रोडक्शन शुरू होने वाला है, हाउ व्हेन एंड वेयर, यहाँ भी इंट्रोडक्शन है, हमने सिक्स्थ में भी देखा था इंट्रोडक्शन रहता है, आपको याद होगा अगर, हो सकता है नहीं भी उतना हो, बट सेवन्थ में भी हमने इंट्रोडक्शन एक पढ़ा था, एट्थ में भी पढ़ेंगे हाउ व्हेन एंड वेयर, मतलब कैसे, कब और कहाँ चीज़ें हुई, तो वो हम पढ़ेंगे। और उसके अंदर क्या था, देखिए हमने सिक्स्थ में आपने देखा ये कि कैसे कैसे लोग आए, लोगों ने क्रॉप्स ग्रो करना स्टार्ट करा, ट्रैवल करना स्टार्ट करा, ठीक है, धीरे धीरे जो है स्किल गैदरर्स बने, सिटीज़ बनने लगी, किंगडम्स बनने लगे। देन हमने सेकंड में पढ़ा मिडाइवल हिस्ट्री, बेसिकली जो बीच की हिस्ट्री होती है जिसमें दिल्ली सल्तनत आई, मुगल्स आए, धीरे धीरे पॉलिटिकल्स जो कह सकते फॉर्मेशंस हुए। नाउ अब आगे चीज़ें, ये बेसिकली हम पढ़ते हैं ना कि एंशियंट हिस्ट्री होती है, मिडाइवल हिस्ट्री होती है, देन मॉडर्न हिस्ट्री। तो हमें थोड़ी सी मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ेंगे जिसमें फिर आप देखते हैं ब्रिटिशर्स आए तो कैसे कैसे उनका आना हुआ, क्या क्या चीज़ें हुई, तो हाउ व्हेन एंड वेयर, तो हम स्टार्ट यहाँ से करेंगे। देन चैप्टर टू होगा from trade to territory the company establishes power. भाई ट्रेड टू टेरिटरी, इतना आपने भी ध्यान दिया होगा, सुना भी होगा कि जो अंग्रेज आए थे, हम बोलते हैं ना अंग्रेज ही बोलते हैं बेसिकली ब्रिटिशर्स, या सबसे स्टार्टिंग में तो पोर्तुगीज या फ्रेंच ये लोग आए थे, अंग्रेज तो थोड़ा बाद में आए थे। तो ये जो ये लोग आए थे तो ये लोग बेसिकली ट्रेड करने आए थे। ये देखते थे कि हाँ यार यहाँ पे मतलब जिस चीज़ की कमी है तो यहाँ पे बेचे या यहाँ से ख़रीद के ले जाएँ, यहाँ पे सस्ता मिल रहा है तो अपने कंट्री में जाके बेचे। तो बेसिकली उनका जो मोटो था, जो मोटिव था, वो उनका ट्रेड का था। और ट्रेड टू टेरिटरी, टेरिटरी मतलब आप समझते हैं कि जैसे आप किसी के अपने फ्रेंड के फ्रेंड की कज़न का एग्जांपल ले लेते हैं, वो ज़्यादा बेटर है। आप अपने घर में नानी के यहाँ चले गए, आपका कज़न आया हुआ है, उसका एरिया आपको अच्छा लग गया तो आपने उसको उससे लड़ झगड़ के उसको हरा के उसको अपनी टेरिटरी बना लिया कि अब ये मेरा रूम है, तू नहीं रहेगा, ये मेरा बेड है, मेरे टॉयज़ हैं, तुम नहीं रहोगे। तो एक तरीके से मैंने एक एग्जाम्पल रियल लाइफ इसलिए दिया ताकि आपको ईजिली समझ आ जाए कि भाई आप आए थे ट्रेड करने, सामान बेचने, सामान लेने, बट आपने तो टेरिटरी बना लिया, आपने इस कंट्री को इतना कमज़ोर समझ लिया, अपने फ़ायदे के लिए आप समझ रहे थे, क्योंकि उस टाइम पे इंडिया को क्या कहा जाता था, भारत को गोल्डन चिड़िया, सोने की चिड़िया कहा जाता था भारत को। तो कैसे कैसे उसे टेरिटरी बनाया, ठीक है। कंपनीज एस्टेब्लिश हुई, चाहे जो पोर्तुगीज या फ्रेंच, फिर उसके बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी आपने सुना ही सबसे फेमस, कैसे कैसे कंपनी सेटअप हुई वो हम पढ़ेंगे। Then ruling the country side, भाई ऑलमोस्ट धीरे धीरे करके छोटे छोटे मतलब एरियाज़ को, राजाओं को जीतते जीतते पूरा ऑल ओवर धीरे धीरे उन्होंने कंट्री को आ, मतलब आसपास के पूरे एरिया में और all over the almost the country को उन्होंने क्या करना स्टार्ट कर दिया, उस पर रूल करना स्टार्ट कर दिया। हम बोलते हैं ना भारत पर अंग्रेजों ने राज राज किया, तो हर चीज़ की प्रोसेस होती है, ग्रेजुअली हुआ, ऐसा नहीं कि आते से ही राज कर लिया। धीरे धीरे उन्होंने बहुत चालाकी से, बहुत ज़्यादा टैक्टिक्स और टेक्निक्स अपनाते हुए, लोगों में आपस में लड़वाते हुए राजाओं को या वहाँ के लोगों को, धीरे धीरे उन्होंने अपना मतलब कह सकते हैं एम्पायर, अपनी टेरिटरी बना लिया, ठीक है। तो रूल करने लग गए। देन हम पढ़ेंगे tribals, Dacoits and the vision of a golden age, कि कैसे ट्राइबल्स अदर अदर ट्राइब्स वगैरह आए, डीकूज आए और गोल्डन एज का उनका क्या विजन था और उस टाइम पे क्या चीज़ें थी वो हम पढ़ेंगे। When people rebel 1857 and after, people ने जब क्रांति रिबेल करा अगेंस्ट गए, 1857 की बात है, हम 1857 का पढ़ेंगे और उसके बाद क्या इंपैक्ट हुए हम उनके बारे में पढ़ेंगे। देखिए कोई भी हमारे एरिया में आता है तो हम बर्दाश्त ठीक एक हद होती है, फिर एक टाइम पर जब आपको लगता है कि ये हम हमारे एरिया में आके, हमारे देश में आके हम पर ही हुकूमत कर रहे हैं, तो रिबेल तो करेंगे, एक हद होती है, जिन्होंने सह लिया सह लिया, बट कोई ना कोई ऐसा आया, शुरुआत की तो रिबेल करना स्टार्ट करा, तो 1857 में ये हुआ, ठीक है। और उसके बाद के क्या इंपैक्ट है वो हम पढ़ेंगे। After that civilising the native, educate educating the nation. उसके बाद सिविलाइजिंग मतलब जो सिविल, सिविल कौन है, जो हम कहते हैं हम अपने नॉर्मल पीपल को हम कहते हैं ना सिविल, तो नेटिव मतलब नेटिव मतलब यहाँ के जो भारत के मूल लोग जो वहाँ यहाँ रहते ही थे, तो उनको एजुकेट करना, ठीक है। तो उन, उनको धीरे धीरे मतलब थोड़ा बहुत पढ़ाई से रिलेटेड है और भी चीज़ें हम इसके अंदर देखेंगे, ठीक है। तो civilising the native, educating the nation, nation को एजुकेट करना, नेटिव जो यहाँ के उनको सिविलाइज करना, उनको समझाना, तो वो हम इसमें देखेंगे। Then women, caste and reform, ये चैप्टर सेवन रहेगा। अब भागीदारी औरतों की भी आ जाती है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आदमियों ने ही देश को आज़ादी दिलाई, ठीक है, बट औरतें भी उसमें शामिल हुई, वो भी हम पढ़ेंगे कौन कौन से थे। देन कास्ट से रिलेटेड की चीज़, कास्ट से रिलेटेड जो चीज़ें रही वो हम पढ़ेंगे कि क्या क्या दिक्कतें आई। देन रिफॉर्म्स हुए वो हम पढ़ेंगे। आफ्टर दैट लास्ट है the making of the national movement 1870s to 1947। भाई 1947 में हमें आज़ादी मिली थी, ये तो हम जानते ही हैं। जो हमें आज़ादी मिली थी तो उसकी जो बेसिकली जो शुरुआत है तो प्रॉपर पूरा 1870 से लेके 1947 के अंदर का हम पढ़ेंगे क्या क्या चीज़ें चीज़ें हुई, मूवमेंट्स वगैरह आए। देखिए सबसे पहले तो कैसे क्रांतिकारी आए अलग अलग टाइप के, फिर आ, करते करते आपने देखा कि सबके अपने अपने स्लोगन्स बने, लोग जेल गए। उसके बाद गांधी जी आए, गांधी जी ने कैसे अपने अलग अलग मूवमेंट्स लाए, है ना। हर चीज़ आपको भी पता है इतने आसानी से नहीं हुई है, उसके लिए बहुत मेहनत हुई है, बहुत स्ट्रगल हुआ है, बहुत लोगों ने अपने आप को, अपने लोगों को खोया है, ठीक है। तो हम वो सब इसमें पढ़ेंगे और एट लास्ट 1947 तक हम पढ़ेंगे, क्योंकि फाइनली हमारा देश जो है आज़ाद हुआ था हमारा देश, तो हम ये सब इसके अंदर पढ़ेंगे।
सो, इसी के साथ आपका जो बुक का ओवरव्यू है class 8 का ओवर होता है। मैंने आपको ब्रीफ दे दिया है कि क्या-क्या चैप्टर्स हम तीनों में पढ़ने वाले हैं। अगर आप ज-, देखना चाहते हैं और भी वीडियो के लेक्चर्स अदर सब्जेक्ट्स के या जनरल नॉलेज के फैक्ट्स, तो आप Magnet Brains की यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं, एप्लीकेशन पे देख सकते हैं, वेबसाइट पे देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल कर दी जाती है। साथ में आपको ये होते हैं कुछ टॉप कोर्सेज, वो भी हाई क्वालिटी में 100% फ्री। हिंदी मीडियम चैनल भी ज़रूर सब्सक्राइब करें, वहाँ पे जनरल नॉलेज की बहुत अच्छी चीज़ें हैं, बहुत अच्छे अच्छे शॉर्ट्स हैं, अच्छे अच्छे चाहे जो हैं आपको कह सकते हैं क्लासेस हैं, आप उन्हें भी देखिए, काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलेगा। CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board के कोर्सेज भी आपको अवेलेबल हैं। वैदिक मैथ्स का कोर्स भी आपको अवेलेबल है, क्रैश कोर्स, स्पोकन इंग्लिश का कोर्स भी आपको अवेलेबल है। अदर प्लेटफॉर्म में अगर आप हमें फॉलो करना चाहते हैं तो आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे भी फॉलो कर सकते हैं। और मेरा ये book overview आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करिए और शेयर तो ज़्यादा से ज़्यादा करिए ताकि आपके क्लासमेट्स और फ्रेंड्स, फ्रेंड्स को पता चल जाए कि भाई अब सेशन स्टार्ट हो चुका है, book overview कोमल मैम ने दे दिया है, तो भाई रेडी हो जाएं। और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much for watching.